हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं UPMRC यानी कि Uttar Pradesh metro rail corporation limited की तरफ से जो रिक्रूटमेंट निकल कर आई थी और नोटिफिकेशन जो निकल कर आया था 1 नवंबर 2022 को, और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 1 नवंबर 2022 से स्टार्ट हुआ था और 30 नवंबर 2022 तक चला था। उसकी एग्जाम डेट डिक्लेयर कर दिया गया और साथ में एडमिट कार्ड भी आ गया है। तो एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है वो सभी हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जिसका रिटन एग्जामिनेशन 2 जनवरी और 3 जनवरी है और साथ में आप लोग का एडमिट कार्ड जो लाइव हो जाएगा वो 17 दिसंबर 2022 को हो जाएगा। इस एडमिट आप चाहें तो यहाँ से अपनी एडमिट कार्ड की लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है, admit card download click here, ठीक है। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात, मॉक टेस्ट की लिंक भी एक्टिवेट कर दिया गया है, ठीक है। तो आप सबसे पहले एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे, click here for download admit card, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को लॉगिन यानी कि यूजर आईडी और आपका डेट ऑफ बर्थ मांगेगा और यहाँ कैप्चा डालने के बाद आप लॉगिन करके अपनी एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। यदि डाउनलोड करने में किसी तरह की एरर आता है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा वहाँ से, ठीक है। तो आप मुझे कांटेक्ट कर लीजिएगा या आप मेरे व्हाट्सअप नंबर इक्यानवे चालीस बयासी चौबीस जीरो तीन पर कांटेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपको देखिए, डेट ऑफ बर्थ डालना होगा तो जैसे मान लीजिए कि आपका डेट ऑफ बर्थ है जीरो पाँच जनवरी दो हज़ार दो है, ठीक है। तो आपको कैसे डालना है, तो आपको डालना होगा जीरो पाँच, फिर मंथ डालना होगा तो मंथ जीरो वन डालेंगे और 2002, यानी कि आपको इसके बीच में कोई डैश कामा वगैरह नहीं लगाना है डेट ऑफ बर्थ में इस प्रकार। और देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो आप success career dot co dot in के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे, जहाँ से आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। ये पूरा आप लोगों का लिंक मिल जाएगा, इसमें पूरी डिटेल मिल जाएगी, क्या इंपॉर्टेंट डेट क्या था, फीस कितनी लगी थी, कौन कौन सी वैकेंसी आई थी, ठीक है। जैसे यहाँ पे वैकेंसी आया था असिस्टेंट मैनेजर सिविल का, असिस्टेंट मैनेजर इलेक्ट्रिकल का, असिस्टेंट मैनेजर एस एन टी का, असिस्टेंट अकाउंट का, जूनियर इंजीनियर सिविल का, junior engineer electrical, junior engineer S N T account assistant, office assistant H R का आया था, ठीक है। तो यहाँ पे उनकी सैलरी वगैरह की डिटेल मिल जाएगी और यहाँ पे एडमिट कार्ड का लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्लिक करके आप लोग क्या कर लेंगे, एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। अब मॉक टेस्ट के लिए देखिए, तो मॉक टेस्ट यहाँ पे दिया हुआ है आपको सिंपली मॉक टेस्ट लगाने के लिए कि आपका एग्जाम कैसे ऑनलाइन होगा। इस पर क्लिक करिएगा मॉक टेस्ट पे, तो आप लोग को मॉक टेस्ट खुल जाएगा। अब मॉक टेस्ट में यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली साइन इन करना है, ठीक है। ये डेमो है, इसका मतलब ये नहीं कि आपका ये एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ना, इसमें जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा ये डेमो के लिए आप लोगों को बनाया गया है कि आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शन पढ़ने को मिल जाएगा कि आपका एक सौ बीस, बीस मिनट का आपका एग्जाम ड्यूरेशन रहेगा, ठीक है। और आप लोग डिस्प्ले होगा और यहाँ पे जो है कि आप लोग जो क्वेश्चन पे विजिट नहीं करेंगे तो ऐसा दिखाई देगा।
आंसर नहीं करेंगे तो रेड कलर दिखाई देगा, आंसर कर लेंगे तो ग्रीन कलर का दिखाई देगा। और जो answer not answered question, you have not answer but have mark the question review, यानी कि आपने क्वेश्चन को तो नहीं किया है लेकिन रिव्यू के लिए रखा है तो ऐसा दिखाई देगा। आपने आंसर किया है लेकिन रिव्यू के लिए ऐसा किया है तो आपको ब्लू और ग्रीन दिखाई देगा। ये इंस्ट्रक्शन है। और आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे और यहाँ पे I have read पे क्लिक करने के बाद I am ready to begin, ऐसे ही एग्जाम में भी आपका स्टार्ट होगा। जैसे ही I am ready to begin पे क्लिक करेंगे तो आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। सेम टू सेम ऐसे ही आपके एग्जामिनेशन में हाल में भी होगा। आपको जो सीबीटी के लिए आप लोगों को जो कंप्यूटर मिलेगा ना, सेम ऐसे ही आप लोगों को यहाँ पे सीबीटी स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप लोग अपना एग्ज़ाम देना चाहेंगे तो दे लीजिएगा। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन आ गया, यहाँ पे क्वेश्चन है और नीचे चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो उनमें आप लोगों को देखिए क्वेश्चन दिया है कि where to contact for query regarding UPMRC recruitment 2022, यानी कि आप किस नंबर पे कंटेक्ट करेंगे, तो यहाँ पे नंबर दिया हुआ है। आप जैसे ही यहाँ पे टिक लगाएंगे टिक हो जाएगा। फिर आपको एग्जाम में करना क्या है, यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट बटन दिया है, आपको सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन आ जाएगा आपके सामने, फिर दूसरा क्वेश्चन आप लोग पढ़ेंगे, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ी सर्वर डाउन होने की वजह से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे सर्वर डाउन है, इस वजह से थोड़ी लेट अपडेट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पूरा डेमो की तरह यहाँ पे पूरा क्वेश्चन बनाया है, अस्सी टोटल नब्बे क्वेश्चन पूछा हुआ है ना, तो मैं नब्बे क्वेश्चन पे क्लिक करके नब्बे क्वेश्चन पे पहुँच जाऊँगा। यहाँ पे नब्बे नंबर का क्वेश्चन है, who is the managing director working infrastructure of U P M R C L, ठीक है। तो इन सभी को आप लोगों को क्या करना है, क्वेश्चन को करके सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करने के बाद आप लोगों को जो भी करेक्ट आंसर होगा वो यहाँ पे सेव नेक्स्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे दस क्वेश्चन और आ गया। तो इसमें हम भी इसको देखिए बोल रहा है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू में कि Uttar Pradesh metro rail corporation limited is venture of, किसका वेंचर है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, गवर्नमेंट ऑफ यूपी का, या joint venture of government and UP government. तो मैं इसी पे लगा के क्लिक करता हूँ। आप लोग देखिए बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, हो सकता है कि आप लोगों को एग्जाम में इसमें से कुछ क्वेश्चन फंस जाए, तो आप लोग पूरा ध्यान से पढ़ेंगे। Who is the managing director of UPMRCL, managing director कौन है UPMRCL का। तो इसमें जो भी है आप लोग एक एक क्वेश्चन का आंसर गूगल से सर्च करके आप लोग पता करेंगे, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन फंसने का चांस ज़्यादा है ना, ठीक है। अब मैं यहाँ पे डाल के मैं फॉर्म को यहाँ पे सबमिट कर दे रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे देखिए जैसे कि मैंने आगे बढ़ गया, मेरा क्वेश्चन दसवें पे है, अब मैं प्रीवियस क्वेश्चन पे जाना चाह रहा हूँ, तो यहाँ प्रीवियस क्वेश्चन पे क्लिक करेंगे। और अगर मान लीजिए कि मैं आंसर लगा दिया हूँ और मैं नहीं चाह रहा हूँ कि चारों ऑप्शन में सही है, तो आप क्लियर, क्लियर रिस्पॉन्स कर देंगे। और कोई क्वेश्चन जैसे कि मैं ना-, नाइन नंबर का क्वेश्चन में डाउट है तो मैं रिव्यू के लिए रख सकता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आपके एग्जाम में यहाँ पे टाइम चलते रहेगा ऊपर, तो आप लोग टाइम ध्यान देंगे और टोटल 120 मिनट मिलेगा। तो इस तरह की सारे अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि आने वाली सभी नोटिफिकेशन की, अ, वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए बाय।